आज हम लोग बात करेंगे साथ असेंशियल मस्ट हैव प्लग इन फॉर वर्डप्रेस वेबसाइट दाट यू गेट फॉर फ्री हाई गाईज मेरा नाम है क्रिपेश आडवानी यहाँ पर मैं वर्डप्रेस वेबसाइट के ऊपर काफी सालों से काम कर रहा हूं यहाँ पर मैंने बहुत सारे प्लग इन्स का यूज किया है आज तक आज मैं आप लोग को साथ ऐसे प्लग इन्स बताने वाला हूं तो security में DDoS protection, brute force protection, SQL injection, login limit लगाना यहाँ फिर login page को change करना इसके लिए एक काफी अच्छा plugin है जो कि है iTheme Security इसका मैं already detailed review कर चुका हूं हाला कि यह थोड़े पुराने version पर है लेकिन steps इसके फिर भी same ही रहेंगी क्या क्या चीज़ आपको change करनी है तो यह वाला plugin आपको जरूर install कर ले और यह सारे steps भी दिन follow कर लीजेगा काफी important है security लिए जो एक और चीज़ आपको करनी चाहिए वो एक cloudflare का DNS setup यह DDoS protection से आपको बचाएगा तो वो कैसे करना है free में उसका भी already video uploaded है दोनों वीडियो की link आपको आई बटन पर मिल जाएंगे आप लोग जाके check out कर सकते है second plugin जो होना चीज़ वो होना चीज़ आपके पास SEO optimization के लिए SEO optimization के लिए यहाँ पर हमारे पास है rank map it's an all-in-one SEO plugin इसका जो free version है वो भी काफी अच्छा है paid version भी अच्छा है शुरुवात में आप लोग इसके free version का use कर सकते हो free version में आपको काफी सारे चीज़े मिल जाती है SEO के लिए meta description वगरे हम लोग edit कर सकते हैं schemas वगरे create कर सकते हैं XML sitemaps वगरे बना सकते हैं तो SEO optimization के लिए rank math काफी अच्छा plugin रहेगा और इसका paid version भी आप लोग try out कर सकते हैं इसका भी मैं review कर चुका हूँ आपको i button पे मिल जाएगा तीसरा जो important plugin आपकी WordPress website में होना चीए वो है एक cash plugin now cash plugin में बहुत सारे आप पर options रहते हैं and it is one of the most difficult thing to setup in a WordPress website क्योंकि हर website अलग होती है हर hosting अलग होती है हर लोगों की requirement अलग रहती है तो उसके असाब सेट आप करना रहता है तो starting में I will recommend कि आप तो 100 by 100 score की तरफ नहीं जाओ anything about 70 is good page speed score की मैं बात कर रहा हूँ तो anything about 70 is good तो कौन से cash plugins का यहां पर यूज करना चाहिए तो जो मेरी पहली recommendation रहेगी वो रहेगी WP Rocket यह एक paid plugin है तो अगर आप वह afford कर सकते हो तो go with WP Rocket मेरे blocks पे यही लगा हुआ है और अगर आप लोग light speed hosting के ऊपर हो तो आपको i button पे मिल जाएगा वहाँ पे सारे hosting providers के बारे मैंने बात करिए तो अगर आपकी hosting provider है यहाँ पे light speed server का यूज कर रहा है तो light speed cash plugin का आप लोग यूज कर सकते हो free में काफी अच्छा है मैंने इसकी settings का भी detailed video बनाया था वह भी आपको i button पे मिल जाएगा और अगर आपके इंजनेक्स servers हैं तो फिर i will recommend you can go with w3 total cash and auto optimize इन दोनों का combination आप लोग यूज कर सकते हो and you will get a good result next essential plugin is to prevent spam that is anti spam b बहुत सारे spams आते हैं हमें comments में तो anti spam big free में lightweight काफी अच्छा plugin है मैं अपनी websites में इसी का use करता हूँ क्योंकि spams तो आने ही अगर आप wordpress website बनाओगे तो उसमे spams next day से ही शुरू हो जाएगे आपके comment box में आना जैसे आपकी website index होना शुरू हो जाएगे वैसे यहां पर spams भी आने शुरू हो जाएगे PHP जो hosting hosting service में जो by default PHP के through mailing services होती है उसका use किया जाता है और उसमें बहुत बार mails होते हैं वो spam में चले आते हैं यह hosting ने properly उसको configure ही नहीं किया होता है तो mails जाते ही नहीं है तो उस case में यहां पर हमें use करना चाहिए WP mail SMTP तो अगर आपके वास कोई mail है तो यहां पर आप लोग उसका SMTP डाल सकते हो और WordPress यूजर को जो फिर आप बार images properly compressed नहीं होती है optimize नहीं होती है तो smush एक अच्छा free plugin है जिसका आप लोग यूजर सकते हो image optimization के लिए next important plugin is updraft plus अगर आपको backups वगरे लेने हैं off-site यहां फिर Google Drive के उपर यहां फिर आपके local hard disk के उपर तो updraft plus एक काफी अच्छा plugin रहेगा इसको मैंने जब भी मैं एक server से दूसरे server पर अपनी website shift करता हूँ तो भी मैं इसका use करता हूँ पहले मैं backup ले लेता हूँ दिन दूसरे server पर जाके उसको restore कर लेता हूँ तो उसके लिए importance है और अगर आप लोग को backup चाहिए अपने पास क्योंकि अगर आप लोग किसी नए hosting प्रोइडर के पास मच जाओ लेकिन बहुत बार सस्ते के चकर में हम लोग चले जाते तो उस case में आप लोग इसका use कर सकते अपडराफ प्लस का backup अगरे जनरेट करने के लिए उसको Google Drive पर रखो incremental backups का यहां पर support रहता है so it is a really good plugin मैं इसका detailed review बहुत जल्दी ले आऊँगा so यह थे कुछ important plugins और यहां पर मैं एक plugin बताऊंगा जो आपको नहीं use करना चीए वो है form का plugin स्टार्टिंग में जैसे मेरी वेबसाइट है यहां पर contact us ले मैंने कोई form plugin नहीं डाला है कि अपना नाम डालो email डालो तो कि स्टार्टिंग में फिर आपको spam protection भी देखना पड़ेगा बहुत सारे मापर bots भी आइंगे तो स्टार्टिंग में आपको form plugin यूज करने की requirement नहीं है इन पाक्ट आप लोग को क्या करना है इसे वेक लाइन डाल दो कि जोगी आपकी queries है आप लोग मुझे उसको email कर दीजे जो आक्च्वल में genuine person होगा जिसको आक्च्वल में आपसे contact करना रहेगा वो email के थूझ कर ल लो और यह चैसे security को जिक्शनी फट्रफ गाइं प्राफ्ट अप्राफ प्लस को कैसे उसकर आपको थोड़ी रिसर्च करने पड़े कि सका चानल को सब्स्के लें और धाल स्यूंस आप झाल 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 झाल